नमस्कार साथियो मैं हूँ एड़बुकट सोक चोधरी आज आप लोगों के साथ एक मेरे दिल की बात, मन की बात, मोधी जी का एक वो आता है न मेने का मेने कारिकर मन की बात, तो मेरे दिल की बात आप लोगों साथ सेहर करनी थी और मेरे मन में विचार होते हैं तो हो सकता है कहीं ने कहीं आप लोगों के लिए भी बेनिफिट हो सकता है उन लोगों के लिए जो गर पे बैटके विदेश में लाकों कमाने का सपना लेते हैं या पिर उनको लगता के लिए हम तो कमेरिगा, कनेड़ा, सिंगापूर जा के अच्छी जोब लगेंगे और अपनी तो लाइफ सेट हो जाएगी क्यूंकि ये मैं इसलिए बता रहा हूँ कि मेरे पास जितने भी वोट्सोप पे या पिर कमेंड में जितने मेसेज आते हैं उसमें 80% लोग विरोब कंट्री वाले होते हैं और आज तक साला मेरे को ये समझ में नहीं आएगी आज तक मेरे को एक बंदे ने कॉल नहीं किया तीन साल से मैं सोसलि मेडिया पे हूँ कि सर मैं फलाने अजेंट के थुरू गया और मेरा काम हो गया मैं आज सेटल हूँ एक भी बंदे ने मुझे विरोब कंट्री के नाम से ये बदा ही नहीं दी समझ रहे हो बात को तो मैं आपको कुछ चीज़ें बता दूँ क्या आपको लगता है क्या आपको लगता है विरोब कंट्री, UK, USA, America, Canada, Singapore, Australia, England, Germany, France आपको जाना आपको लगता है कि आप पहुंच जाओगे आपका काम हो जाएगा आपको लगता है आपको यह लगता है कि आपको लगता है इन कंट्रीओं में तो मामूली बात है जाना क्योंकि आपके पास मोबाइल के ओफर, लेटर, मेल वगरा है या पिर किसी अजेंट से बाउन करते हो या किसी ओफिस में कॉल करते हो लेकिन मेरी thinking माज आप लोगों से शेर करूँगा आप लोगों क्या लगता है थोड़े से तोयार पैसे लग रहे है कोई काम नहीं करना, कोई इंट्रीव नहीं देना डायरेक्ट आपका सलेक्शन हो रहा है डायरेक्ट आपका ओफर लेटर आ रहा है अजेंड ने पूरी जिम्मेदार ले लिया है, सेलरी से पैसे अकटवाने है जी, दुबई कतर के लोग 70-80,000 लाग रुपे दे देते हैं, एधर अमेरिका विरोग कंट्री में तो बहुत कम पैसे में आपका काम हो जाता है, तो आपको यह लगता है कि अपना काम तो हो जाए एक छोटा सा जोब लेने के लिए आपको कितनी मसकत करनी पड़ी है, मैं इस सलाइड के मादे में से आपको समझाऊंगा, कुछ फुटेज डालूँगा, कि एक छोटा सा जोब हेलपर का होता है, कंट्रक्शन में हेलपर लाइन का जोब सबसे फोर्थ ग्रेड में मान लो, जो अजेंड मेरा साती था, वो कहीं, आज से दस साल पहले जोब करता था, आज उसने खुद ने मैन पाउर का ओफीस ले रखा है, खुद काम करता है, गलप का, लेकिन वो गलप का करता है, उनके यहां इंट्रुई थी, ठीक है तो उन्होंने फेस्बुक पे फोटो ने ड अस्तल पे 10 बज़े आपको पहुचना पड़ेगा, ठीक है, फिर सुबह से 10 बज़े से लेके साम 5 बज़े तक आपको वेटिंग करना पड़ेगा, कि कब आपका इंट्रुई में नंबर आएगा, ठीक है, उसके बाद वहां नंबर आ जाता है, आपको फोरम बगना पड़ कमपनी की तरफ से, HR मानलो, मनेजर मानलो, क्वाज़ेट कोई भी आता है, वो आपको देखता है, कि हाँ, आपको काम करना पड़ेगा, काम आपको काम आ गया, उसके बाद वो अपनी कमपनी की कंडिशन बताता है, कि जी हमारी 10 गंटे डूटी करनी रहेगी, फ्राइडे क कि छुटी हम देंगे की नहीं देंगे, एक साल से हम आपको टिगट देंगे की नहीं देंगे, यह हमारी कंडिशन है, आपको साथ बार जचे तो यहां सिगनेशर कर दीजिए, ओफर लेटर पे, वहीं के वहीं, फिर आप, वहाँ पर भी आपकी नहीं चलती है, कमपनी की और वहाँ पर आप फिर भी उनके एगरी हो जाते हो, कि ठीक असर हमें एगरी है, आपके सामने प्रिक्टिकल हो रहा है, आपको सब कुछ लाइव होगा, वहाँ पर अगर आपका काम हो रहा है, तो कुछ चिटिंग नहीं होने वाली है, जो है वो ही है, वहाँ पर सब लगता है कि हाँ आपका काम हो गया अब वहाँ पर दिकत क्या आती है मैं बता दूँ आपने सब कुछ कर दिया दो एक मेने से दो तिन मेने तक का टाइम लग जाता है आपको लगता है कि यह जोब तो अपने को मिल जाएगा कोई शोर्टी नहीं है शोर्टी इसलिए नहीं है मैं बता दूं क्यूंकि मान लिजी एक कंपणी विदेश से आती है इंडिया में मैन पावर के पास तुच्चे जेंटों के पास तो आती नहीं है शिद्य बता दूं मैं आपको वो सिर्फ मैन पावर ओफिस में आएगी ठीक है और वो उसमें भी इंडियान गोवर्मेंट की म लोग आ जाते हैं जी कंपणी फिर उसमें से सब लोगों के माली जी 200 लोग आए उसमें से आदे लोग फैलो गए उनको काम नहीं आया यह मतलब उनको कंडिशन नहीं जची सर्थ नहीं जची तो वह वापस आ जाते हैं सो बंदों का उन्होंने सेलेक्शन कर लिया सो बंद फिर भी उनका विजा नहीं आएगा एक हेलपर में कंट्रक्शन लाइन की मैं बात बता रहा हूं आपको तो क्या आपको लगता है कि इतना असान जो आप अमेरिका विरोब कंट्री पहुंच जाएंगे जी नहीं बिल्कुल आपकी गलत पहमी है कि गलप कंट्री में एक से सब कुछ यो करना पड़ता है सब दिखाना पड़ता है कि जी हमें ये काम आता है हमें आपकी सरते मंजूर हैं पूरा एक नंबर में होता है और जो घर बेटे आप जोब लेते हो UK से अमेरिका कनेडा का तो भाई वो इसी तरह से पिर धक्का काते फिरोगे तो मैं आपको ये बाते बता रहा हूं कि इतना असान नहीं है जोब पाना विदेश कन्ट्री में इंडिया में ही जोब लोगों को मिलना असान नहीं है तो विदेश कंट्री की तो आप सपने भूल जाओ तो अपने तरीके से अपने इसाब से जिस के टिगरी है मेन нее पाइं बसके थ तो इन चीजों का थोड़ा ध्यान रखिए यह सलाइड में इसी तरह इसी लिए डालिए कि आपको यह चीजें समझ में वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करने के साथ चैनल सब्सक्राइब दूर कर लें ताकि हर रोज इसी तरीके से अच्छी चीजान करें आपको मि तेरे जाहिंद वन्दमाद